आपका स्वागत है स्वाद के किच्चन में मैं लाई हूँ आपके लिए आज अज्वाइन का हलवा जो सर्दियों में हमारे सरीर के लिए बहुत ही लापदाइक होता है मेरे पास दूप में सुखाई हुई अज्वाइन है जिसका हम हलवा बनाएंगे अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा पसंद आए तो लाइक कीजिए मैंने अज्वाइन को मिक्सर में डालके बारिक पीशा है जिसे हमारा अलवा त्यार होगा यह हमारा बारिक पीशा हुआ अज्वाइन त्यार है देखिए अजवाइन को बारीग पीष्ण अब मोता नहीं रखना है अगर आप मोता रखेंगे तो उसमें करवाथ आएगी अजवाइन के हल्वे के लिए मैंने गी ले लिया है जवाइन अजवाइन का हलवा सर्दी ओं निखानना चाहिए गर्मयों में सरीर में अच्छा नहीं होता है सर्दियों में ही अजवाइन का हल्वा अच्छा भी होता है और डैश्टी भी बनता है मैंने गयों काठा लिया है गी में अच्छी तरह इसको सेख लेंगे गयों काठा ज्यादा नहीं लेना है अगर हमारे पास अजवाइं को हमने दो चम्मच लिया है तो गयों काठा एक चम्मची लेना है इसको हम सुनेरा भूरा सेख लेंगे अच्छी तरह अगर आपको गी कम लगे तो और उपर से भी डाल सकते हैं हमारा आठा देखो पूरा सुने रा बुरा हो गया है मैंने थोड़ा उपर से गी डाल दिया है क्योंकि गी थोड़ा कम लग रहा था आटे को हम अच्छी तरह से शेख लेंगे चम्माच चलाते रहेंगे ताकि आठा चिपके नहीं देखिए आठा अच्छी तरह से सीख गया है अब हम इसमें पीसी हुई अजवाइन डालेंगे इसको भी थोड़ा सा आठे के साथ जब तो मिक्स ना हो जाए दिलाते रहेंगे जो भी हम अमने गी डाला था वह अजवाइन पूरा सोख लिया है अब हम मेरे पास पूराना गुल पड़ा था इसमें यह हैल्दी होता है गुल पूराना गुल डालने से अजवाइन का जो हमारे सरीर में लाइप ताइक होता है वह और ज्यादा लाइप ताइक हो जाता है अब गुल को हम अच्छी तरह से हल्वे में मिक्स कर लेंगे गुल को अच्छी तरह से मैंने अजवाइन के हल्वे में मिक्स कर लिया है अजवाइन के हल्वे में हमेशा गुल ही हमारे लिए अच्छा रहता है और आप थोड़ा सा गरम पानी राख अपने पास रखिए जो लाश्ट में हम अजवाइन को मिक्स करने के बाद इसमें पानी का छीटा लगाएंगे ताकि अजवाइन का हल्वा एक तम नरम हो जाए अगर आपको कड़क लगे अजवाइन का हल्वा सिखने के बाद थोड़ा कड़क हो जाता अगर लगे तो आप उसमें और पानी भी तो आपके पास गुन-गुना किया हुआ है वो डाल सकते हो आप कि हमारा हल्वा एक बन तयार है गुल भी पूरी तरह से अजवाइन में मिक्स हो गया है पानी डालने के बाद ज्यादा पकाने की जरूत नहीं है हमारा हल्वा तयार है अजवाइन का हजवाइन का हल्वा और तो के लिए बहुत हेल्दी होता है सर्दियों में और हम इसको दवई की रूप में भी यूज करते हैं हुआ हुआ है